This is R K Shukla, ex faculty for Allen Kota as well as Aakash Institute, Janakpuri, New Delhi. बच्चों, अभी हमारी biology series for NEET 2025-26 में अभी हम बात कर रहे हैं inheritance के बारे में। और inheritance में जिस टॉपिक से हमने चालू किया है ये mendelian inheritance का एक टॉपिक हमने लिया है mutation. उसका पहला लेक्चर, पहला माइनर लेक्चर, यहां पर हम लोग बहुत ही छोटे-छोटे लेक्चर ले रहे हैं जो कभी आपके ऊपर बोझ ना बने और जिनको चलते फिरते भी आप देख पाओगे। तो आज हम mutation टू, mutation का सेकंड माइनर लेक्चर ले रहे हैं और कल mutation का थर्ड माइनर लेक्चर होगा और उसमें mutation कंप्लीट हो जाएगा। देखो, genetics और inheritance, traditionally it is called as genetics, nowadays it is called as inheritance. इसे थोड़ा सा कठिन माना जाता है, बट मेरा दावा है मेरे माइनर वीडियो छोटे-छोटे आप देखते रहिए, ये सारी चीजें आपके लिए बहुत आसान हो जाएंगी। तो चलिए हम बात करते हैं। पहले थोड़ा सा हम डिस्कस करेंगे कि कल हमने क्या बात किया था और आज हमें क्या बात करना है, थोड़ा सा हम इस बारे में बात करेंगे और फिर हम आगे बढ़ेंगे। तो देखो, ये पहले थोड़ा सा हम बात कर लें कि कल हमने कहाँ बात किया था और आज हमें क्या बात करना है, थोड़ा सा इसको हम डिस्कस कर लें। तो देखो, ये हमारा mutation का सेकंड लेक्चर है और हमने इसको दो कैटेगरी में कैटेगराइज किया है, क्रोमोसोमल mutation एंड पॉइंट और gene mutation. And chromosomal mutation is further categorize as numerical और क्वांटिटेटिव एंड सेकंड वन स्ट्रक्चरल और क्वालिटेटिव। अब न्यूमेरिकल में दो कैटेगरी है, यूप्लॉइडी एंड एनयूप्लॉइडी। इन दोनों के बारे में कल हमने डिस्कशन किया था। आज हमें बात करना है क्रोमोसोमल mutation में स्ट्रक्चरल mutation के बारे में, और कल हम बात करेंगे पॉइंट और जीन mutation के बारे में। तो स्ट्रक्चरल mutation में कुल मिलाकर पांच पॉइंट यहां पर आते हैं, पांच हेडिंग है जिनको हमें डिस्कस करना है। इसमें पहला हेडिंग है डिलीशन। डिलीशन के बाद जो सेकंड हेडिंग यहां पर आ जाता है, ये सेकंड हेडिंग यहां पर है, अच्छी तरह से आपको याद रखना है, this is addition. Addition के बाद फिर हम बात करेंगे किसके बारे में, एडिशन के बाद हम बात करेंगे डुप्लीकेशन के बारे में, और डुप्लीकेशन के बाद, डुप्लीकेशन के बाद फिर हम बात करेंगे, डुप्लीकेशन के बाद हम बात करेंगे ट्रांसलोकेशन के बारे में, और ट्रांसलोकेशन के बाद हम बात करेंगे इन्वर्जन के बारे में। तो कुल मिलाकर इतने पॉइंट को, कुल मिलाकर इतने पॉइंट को यहां पर हमें डिस्कस करना है और ये पॉइंट कंप्लीट होते होते ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। सो इस बात को हमें अच्छी तरह से यहां पर याद रखना है, ठीक है।
तो चलिए हम बात करते हैं, सबसे पहले हम बात करेंगे डिलीशन के बारे में, फिर एडिशन के बारे में। तो यहाँ थोड़ा सा हम डिस्कस कर लेते हैं। अब देखो यहाँ पर सेंटर में जो डायग्राम हमने लिया है ये नॉर्मल क्रोमोसोम है, याद रखना। ये बीच वाला जो हमने, ये हमने जो डायग्राम बनाया है, सेंटर पे जो डायग्राम हमने लिया है, याद रखना ये नॉर्मल कंडीशन है, ये क्रोमोसोम की नॉर्मल कंडीशन है ये वाली, ठीक। अब मान लो कि क्रोमोसोम का एक छोटा सा हिस्सा यहाँ पर अलग हो जाए, टूट जाए, जैसे यहाँ पर इस डायग्राम में ये दिखाई दे रहा है, इतना सा हिस्सा यहाँ से अलग हो गया। अब इतने से हिस्से का मतलब क्या है बच्चों? इतने से हिस्से में 16 डीएनए डबल हेलिक्स होंगे और 16 डीएनए डबल हेलिक्स होगा और कई सारे जीन, कई सारे जीन इसके अंदर होंगे। इस बात को अच्छी तरह से याद रखना, बहुत सारे जीन इसके अंदर होंगे। तो अगर इतना सा हिस्सा अलग हो जाए, then this is called as deletion. You have to keep in your brain. Chromosome के एक हिस्से का अलग हो जाना, this is called as deletion. अब मान लो ऐसा हो कि उसका एक छोटा सा हिस्सा डबल हो जाए, मतलब उतना सा ही, उतना सा ही हिस्सा और बन जाए और उतना सा ही हिस्सा बनकर उसी क्रोमोसोम से अटैच हो जाए, मतलब क्रोमोसोम का साइज कुल मिलाकर बढ़ जाए। This condition is called as duplication. You have to keep in your brain, this condition is called, called as duplication. ये क्या कहलाता है? डुप्लीकेशन कहलाता है, ठीक है। फिर अगर मान लो ऐसा हो, अब ओरिजिनल कंडीशन पर जाइए, मान लो ऐसा हो जाए कि किसी दूसरे क्रोमोसोम का कोई हिस्सा, बच्चों इस बात को अच्छी तरह से ध्यान देना, किसी दूसरे क्रोमोसोम का कोई हिस्सा इस क्रोमोसोम पर आकर जुड़ जाए, जैसे यहां आप देख रहे हो, ये यहां से यहां तक ओरिजिनल क्रोमोसोम है और ये जो रेड कलर से बना हुआ है कि ये किसी दूसरे क्रोमोसोम का हिस्सा है जो यहां पर जुड़ जाता है। This is called as addition. याद रखना, एडिशन और डुप्लीकेशन में बहुत ज्यादा अंतर नहीं है। डुप्लीकेशन में डी, अ, क्रोमोसोम का एक छो-, अपना ही, अपना ही छोटा सा हिस्सा डबल होकर जुड़ जाता है, जबकि अगर मैं एडिशन की बात करूं तो एडिशन में किसी और क्रोमोसोम का थोड़ा सा पार्ट यहां पर आकर जुड़ जाता है। This is called as addition. ठीक है, तो देखो अभी हमने डिलीशन का बात किया, डुप्लीकेशन का बात किया और एडिशन का बात किया। अब यहां से आगे चलते हैं, जरा ध्यान से देखो, ये दो क्रोमोसोम मैंने बनाए हैं, इसको मान लो ए और इसको मान लो बी। अब देखो ई का इतना सा हिस्सा टूटकर अलग हो जाता है और बी का इतना सा हिस्सा टूटकर अलग हो जाता है। उसके बाद ए का जो हिस्सा अलग हुआ है वो बी पर आकर जुड़ जाता है और बी का जो हिस्सा अलग हुआ है वो एक पर आकर जुड़ जाता है। तो इसमें इस ये क्रोमोसोम इस एक्सचेंज के बाद, मतलब ए और बी क्रोमोसोम में छोटे से पार्ट का एक्सचेंज होता है और एक्सचेंज के बाद देखो ये इस तरह से दिखाई देगा। ये जो एक्सचेंज के बाद ये कुछ ऐसे दिखाई देगा, ये ए क्रोमोसोम हो जाएगा और ये बी क्रोमोसोम हो जाएगा, और ये बी का वो पार्ट है जो ए में जुड़ा है और ये ए का वो पार्ट है जो बी में जुड़ा है। Such kind of change is called as translocation. ये क्या कहलाता है? ट्रांसलोकेशन कहलाता है। ठीक है, फिर अगले हिस्से पर जाइए। इसमें क्या हो रहा है, देखो ये एक क्रोमोसोम हमने लिया है, ये नॉर्मल क्रोमोसोम है, इसका एक छोटा सा पार्ट देखो यहां पर अलग होता है, ये अलग होता है और फिर ये उल्टा होकर ओरिजिनल क्रोमोसोम पर जुड़ जाता है। मतलब ये देखो, ये पहले पॉइंटेड एंड से यहाँ जुड़ा हुआ था, अब ये ब्रॉड एंड से जुड़ यहाँ जुड़ गया है और पॉइंटेड एंड का इस साइड में आ गया है। तो अगर ऐसा एक छोटा सा पीस क्रोमोसोम का अलग होता है, टूटता है, फिर उल्टा होकर जुड़ जाता है, this is called as inversion. You have to keep in your brain. तो बच्चे, बच्चों स्ट्रक्चरल क्रोमोसोमल mutation में कुल मिलाकर इतनी बातें हमें पढ़ना थी जिसको हमने पढ़ लिया है। ठीक है, कल हम बात करेंगे जीन और पॉइंट mutation के बारे में। इस बात को अच्छी तरह से याद रखना। Tomorrow we will discuss about gene और पॉइंट mutation. बच्चों मैं बहुत ही छोटे-छोटे, बहुत ही छोटे-छोटे माइनर वीडियो बना रहा हूं। प्रयास मेरा यह है कि चीज़ों को बेहतर ढंग से आप समझ सकें। अगर आपको लगता है कि मेरा प्रयास चीज़ों को आपको समझाने में सहायक है और चीज़ें आपके लिए आसान हो रही, तो निश्चित रूप से मेरे चैनल neet Vinayak को आपको सब्सक्राइब करना चाहिए, शेयर करना चाहिए और अच्छे-अच्छे कमेंट करना चाहिए। मेरा हम्बल रिक्वेस्ट है कि आपके स्टेटस पर आप मेरा एक वीडियो डालें ताकि उन बच्चों तक जिनके लिए कोचिंग को अफोर्ड करना संभव नहीं है वो काफ़ी सारी चीज़ों को सीख पाएंगे। ओके, ऑल द बेस्ट। कल हम इसे आगे बढ़ाएंगे।